सत्तू के पराठे हैं सत्तू के पराठे हैं इसको ऐसे किया जाता है मैं मम्मी आज यही बना रही है इसको यह दिखे दिखे दाल का हलवा है इसमें ड्राइफ फ्रूट डालना है रेव डाल गया इसमें किस्मिस और काजू और बदाम डालना है बहुत सा राय डालना बहुत सा राय डालना है तंस कम आप इसको बीस पीस ले ले सब इसको देखे वह देखे कि अतना अटा चाहिए है इसको पूरा हाई फ्लेम पकाना है लो फ्लेम में पहले हाई फ्लेम फिर बाद में लो फ्लेम सारी फेंट मुझे थोड़ी सर्दी लग गई है इसको पूरा है ओल्ड हो गया है कोल्ड कोल्ड इसको पूरा है इसमें थोज़ी मिर्ची भी डाल रही है इसको निकालना होता है इसको बार बार आज इसको निकालना है चलाने के साथ इसको निकाल बिलेंगे आपको निकालने के लिए इसको इसकी विजोड पड़ेगी या पर कपड़ा से भी आप निकाल सकते हैं कि अधार थो अगर आप इसे चुए तो बहुत धीरेश चुए होंगे चुनना चाहिए है कि अधिके इसके लिए आपको इसकी जट पड़ेगी इसके लिए इसकी जट पड़ेगी इसके लिए आपको एंपूरा चार चुला चाहिए है इसके में आपको इतना बड़ा चुला तो चाहिए ही होगा इसके में बहुत साइसे पक सके इसको मम डाल दी है और इसके वहाँ डाल दी है मामी कल चाहन के बनाई थी और आज मामी बिना चाहन के बनाई है क्रेंगे भी बाल को इसके मैं है क्रेंगे बनाई है ड्रफ आएर पल्म गामी के बनाई है सबाइड पल् hatि हम आएर चाहिए खनए जे जुडलेंगा है Solo 停 है बनाई है दिएrev esto जो कि दिखेंगे से इसे दो बखेंगे दिखें यह राप्राइबन की दिखेंगे यह विर्थ ने दो जो कि आदे का लिए यह दो या फिर थोड़ा सा बड़ा चमल से भी डाल जकते हैं आपके बज्जों भी चमल से भी आप ड्याल सकते हैं अज़को आप उसी से उसी चमल से दबा सकते हैं इसको कितना अच्छा बन रहा है पहले पूरा बाइड था अब यह ऐसा हो गया है किया आपके आपके